नमस्कार, आप देख रहे हैं Cnews Bharat और मैं हूं आपके साथ प्रिया श्रीवास्तव। Baba Siddique की मौत के बाद सियासत में उबाल है। ऐसे में अब अखिलेश यादव ने कुछ ऐसा कह दिया है कि लोगों के होश उड़ गए हैं। जी हां, Baba Siddique की हत्या के बाद akhileh yadav की जान को भी खतरा है। जी हां, ऐसा हम नहीं कह रहे, खुद akhileh yadav कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि उनको जान का खतरा है। गाड़ी का गेट खोलते हैं तो उनको डर लगने लगता है। उनको लगता है कि कहीं वो गाड़ी का दरवाजा खोले और उनको कोई जान से मार ना दे। उन्होंने क्या कहा, पहले तो आप वो जान लीजिए। akhileh yadav ने कहा, जब जेड और वाई श्रेणी की सुरक्षा पाए हुए लोग भी सुरक्षित नहीं हैं तो आम लोगों की सुरक्षा के बारे में क्या कहा जा सकता है। अब तो मुझे कहीं खड़े होकर गाड़ी का दरवाजा खोलने में डर लगने लगा है कि मेरे कार्यक्रमों में हजारों लोगों की भीड़ रहती है और ऐसे में मेरे लिए सुरक्षित रहना कितना मुश्किल है। बता दें कि इससे पहले ही उन्होंने सोशल मीडिया पर Baba Siddique की हत्या को लेकर दुख जताते हुए महाराष्ट्र की सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल उठाए थे। बता दें कि Baba Siddique की हत्या ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया। वाई सिक्योरिटी और चर्चित हस्ती होने के बाद भी मुंबई में हुई इस हाई प्रोफाइल हस्ती के मर्डर पर राजनीतिक घमासान जारी है। अब akhileh yadav ने बीजेपी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि मेरी जान को खतरा है। वहीं समाजवादी पार्टी ने सपा प्रमुख की सुरक्षा की अपील भी कर डाली है। इतना ही नहीं, वहीं देखा जाए तो कुछ लोग और राजनीतिक जानकार मान रहे हैं कि बयान ये महाराष्ट्र में छाए रहने का जरिया भी बन सकता है। दरअसल महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं और महाराष्ट्र में कांग्रेस की जमीन पर सपा की नजर है। सपा ने महाराष्ट्र में मुस्लिम बाहुल्य और उत्तर भारतीय मतदाताओं वाली सीटों पर चुनाव लड़ने की रणनीति बना ली है, जिसके लिए उम्मीदवारों के नाम के ऐलान भी शुरू कर दिए हैं। akhileh yadav का फोकस उन इलाकों पर है जहां मुस्लिम आबादी निर्णायक संख्या में है या फिर जिन जगहों पर यूपी से आने वाले लोग रहते हैं। ऐसे में महाराष्ट्र की राजनीति भी छाए रहने के लिए, यानी कि महाराष्ट्र की राजनीति में छाए रहने की उनकी ये जरूरत भी बन गई है। ऐसे में ये बयान काफी मायने रख रहा है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की बाकी और खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat.